आजी के दिन एक हमला हुआ था मानुता पर उस पर यह हमला किया गया लेकिन हमारे शहीदों को मैं नमन करूँगा जिस प्रकार से उन्होंने इसका सामना किया वो हर कहानी उसकी यादे आज भी हम सभी के मन में ताजा है भारत ने कभी किसी को आतंकवाद की और नहीं रखेला यही हमारे समाज की ताकत है कि हमारे उपर कितने भी हमले करने की कोशिश हो लेकिन हम हारेंगे नहीं क्यूंकि हम सच्चाई की रहा पर चलते हैं और यही सच्चाई की राह हमें हमेशा अपराजित रखेगी मैं ऐसा मानता हूँ कि 26-11 को हमारे शहीदों को शहादत देते हुए यह संकल्प हम मिलकर करें कि हमारे देश को सुरक्षित रखने के लिए देश की सेना, देश की पुलीस, देश के फोर्सेस यह तो काम कर ही रहे है लेकिन एक नागरिक के रूप में हम लोग भी अपना युगदान दे हम लोग भी सेना के हमारे फोर्सेस के आख और कान बने और हमारे देश को सुरक्षित रखे हमारे शहीदों को जिनोंने अपनी जान की बाजी दी ऐसे सभी शहीदों को बहुत बहुत नमन करता हूं सेलूट करता हूं